तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप यहाँ पे देख सकते हैं लैपटॉप के ऊपर Photoshop में मैंने एक इमेज ओपन की है और इस इमेज को मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल वन करता हूँ, जिससे ये इमेज यहाँ पे जूम हो गई। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि चेहरे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे शाइनिंग शाइनिंग स्पॉट है या फिर जो hotspot है। तो कभी-कभी इस तरह की इमेजेस हमें एडिट करनी हो रहती है, तो लेकिन क्या होता है कि उसमें जो शाइनिंग का जो पार्ट है वो थोड़ा सा रिमूव करने में प्रॉब्लम आता है। तो यहाँ पे इस, इस वीडियो में हम Photoshop के एआई के मदद से उस शाइनी स्पॉट्स को रिमूव करेंगे। लेकिन अगर आपके पास Photoshop का एआई वर्जन नहीं है तो हमारा ये पुराना वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें हमने मैनुअल तरीके से किस तरह से ये जो शाइनी स्पॉट्स रहते हैं उसको हमने स्टेप बाय स्टेप रिमूव किया है, ठीक है। तो उस वीडियो का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे या फिर आपको आई बटन पे उसका वीडियो का लिंक मिल जाए। तो सबसे पहले यहाँ पे इस इमेज को आप देख सकते हैं कि ये इमेज में ये जो शाइनी स्पॉट्स है वो बहुत यहाँ पे हाईलाइट हो रहे हैं, ठीक है। इस इमेज को थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ। सबसे पहला स्टेप, यहाँ पे आपके पास Photoshop का लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए। सब यहाँ पे मैं मेरा Photoshop का वर्जन आपको दिखा देता हूँ। अबाउट Photoshop में ये 25.11 ये लेटेस्ट रिलीज है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस इमेज का मैं डुप्लीकेट कॉपी बना लेता हूँ। डुप्लीकेट कॉपी इसलिए बनाए क्योंकि जो हमारा ओरिजिनल इमेज है वो यहाँ पे मेंटेन रहे और जो भी हम यहाँ पे काम करेंगे जो दूसरी लेयर पे वो हमारा नॉन डिस्ट्रक्टिव वे से काम हो जाए। अगर इनके हमारा काम खराब भी होता है तो उसे इस उस लेयर को हम डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने डुप्लीकेट लेयर बना ली। फिर उसके बाद यहाँ पे हम सेलेक्ट में जाएंगे। सेलेक्ट में आपको यहाँ पे कलर रेंज के एक ऑप्शन मिलेगा। कलर रेंज में आपको ढेर सारे यहाँ पे ऑप्शन मिलेंगे कौन सा आपको एरिया सेलेक्ट करना है। यहाँ पे रेड, येलो, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हाईलाइट्स आपको रिमूव करनी, तो हाईलाइट्स को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे आप हाईलाइट्स पे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको फजीनेस का जो स्लाइडर है ये आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से फजीनेस का, और यहाँ पे ये रेंज है तो फजीनेस आप थोड़ा सा कम ही रखो और यहाँ पे मैं इतना कर लेता हूँ। और फजीनेस कम करने के बाद यहाँ पे जो रेंज है ये रेंज भी आपको यहाँ पे बढ़ाना है, जिसमें क्या तो फजीनेस ट्वेंटी टू हम रखेंगे और यहाँ पे जो रेंज है इस रेंज को हम यहाँ से एडजस्ट करेंगे। तो हमें सिर्फ वो चेहरे के ऊपर का हाईलाइट्स यहाँ पे चाहिए, तो हम सिंपल यहाँ पे रेंज को इस तरह से बढ़ाएंगे कि चेहरे का हाईलाइट यहाँ पे शो होने लगे, ठीक है। यहाँ पे मैं टू ट्वेंटी फाइव रख देता हूँ, टू ट्वेंटी फाइव, और यहाँ से मैं ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद आप देख सकते हैं कि हाईलाइट्स के साथ साथ जो हमारा शाइनी hotspot एरिया था वो यहाँ पे सिलेक्ट हो गया, लेकिन उसके साथ बिंदिया और वो नीचे साड़ी का जो पार्ट है वो भी यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। तो उसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे। उसके लिए हम यहाँ पे लासो टूल लेंगे और यहाँ पे अल्ट बटन दबाएंगे, माइनस करेंगे यहाँ से ये सिलेक्शन।
तो यहाँ पे हमने सिर्फ जो चेहरे के ऊपर जो hotspot आया है उसको यहाँ पे सेलेक्ट किया है। अभी ये सिलेक्शन होने के बाद हमें एक प्रॉम्प्ट यहाँ पे यूज़ करना है। प्रॉम्प्ट चाहिए तो इसका आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। मैं इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेता हूँ और यह हमारा दूसरा इमेज है, इसके ऊपर भी हम काम करेंगे। फिर यहाँ पे हम इस जगह पे जनरेटिव फील का जो डायलॉग बॉक्स है, जो कंस्ट्रक्शन टास्क बार है, इसको हम यहाँ पे लेके आएंगे और यहाँ पे ये प्रॉम्प्ट यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो प्रॉम्प्ट यहाँ पे पेस्ट हो गया है। अभी हम यहाँ पे सिंपल जनरेट करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा आपको रुकना पड़ेगा और जैसे ये प्रॉम्प्ट यहाँ पे काम कर जाएगा आपको इमेज को थोड़ा सा जूम कर लेना है। जूम करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास तीन वेरिएशन आते हैं। तीन वेरिएशन में जो वेरिएशन आपको सही लगेगा उस वेरिएशन को आप यहाँ पे पिक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ये दो नंबर का वेरिएशन रख देता हूँ या फिर एक नंबर, ठीक है। ये दो नंबर का वेरिएशन यहाँ पे पिक करेंगे और उसके बाद इसके ऊपर मतलब ये जो जनरेटेड इमेज यहाँ पे आ गई है इसको हम ग्रुप में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे सिंपल मैं कंट्रोल जी प्रेस कर देता हूँ और ग्रुप में इसको डालने के बाद इस ग्रुप को मैं यहाँ पे मास्क दे देता हूँ और जो मास्क मैं यहाँ पे दूंगा वो ब्लैक मास्क मतलब इनवर्ट मास्क दे दूंगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे अल्ट बटन दबाएंगे, आ, हमारा ग्रुप का फोल्डर यहाँ पे सेलेक्ट लेयर पैनल में, और इस तरह से अल्ट बटन दबाएंगे और यहाँ पे मास्क पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा ओरिजिनल hotspot है यहाँ पे दिखने लगा। मतलब यहाँ पे जो ब्लैक मास्क की वजह से वो यहाँ पे दिखने लगा। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो मास्क का कलर है ब्लैक है, हम यहाँ पे ब्रश लेंगे और ब्रश का कलर वाइट लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक बार डी बटन प्रेस करेंगे जिससे ये हमारा फोरग्राउंड और बैकग्राउंड यहाँ पे डिफॉल्ट हो जाएगा। यहाँ से हम ब्रश सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे हमने यहाँ पे ब्रश सेलेक्ट किया तो फोरग्राउंड में आप देख सकते हैं यहाँ पे वाइट कलर यहाँ पे सेलेक्ट है और उसके बाद इस ब्लैक मास्क को हम सेलेक्ट करेंगे और इमेज को थोड़ा सा जूम करेंगे और इस तरह से जहाँ पर भी आपको hotspot नहीं चाहिए उस जगह पे आपको इस ब्रश को यहाँ पे चलाना है। आप चाहिए तो यहाँ से फ्लो थोड़ा कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से आप एआई की मदद से जो भी स्किन के hotspot है वो आप यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए मैंने एक एक्शन भी बनाई है, अगर आपको आपको एक्शन चाहिए तो उसका एक्शन का डाउनलोडिंग का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस लिंक को मतलब उस एक्शन को डाउनलोड कर सकते हैं।
तो यहाँ पे अभी चलते हैं हम, हमारे पास दूसरी इमेज है, सेम उसी तरह से इस इमेज के ऊपर भी हम वही प्रॉम्प्ट यहाँ पे यूज करेंगे, लेकिन हम यहाँ पे थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे इस इमेज का हम डुप्लीकेट कॉपी बना लेते हैं, कंट्रोल जे। कंट्रोल जे बनाने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट में जाएंगे और कलर रेंज की मदद से यहाँ पे हाईलाइट को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। हम यहाँ पे फजीनेस और जो रेंज यहाँ पे हमने सेलेक्ट की थी वो हम मेंटेन रखेंगे वही। फिर उसके बाद जो अनवांटेड एरिया यहाँ पे सेलेक्ट हो गया है उसको यहाँ से सिलेक्शन से हटा देंगे। तो मैं यहाँ पे लासो टूल सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो अभी हमें जो एरिया चाहिए वो यहाँ पे हमारा सेलेक्टेड है। फिर यहाँ पे हम जनरेटिव फील्ड पे जाएंगे। तो इससे पहले हमने जो प्रॉम्प्ट यूज़ किया था वही प्रॉम्प्ट हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, कंट्रोल we और यहाँ से जनरेट। तो यहाँ पे हमारा प्रॉम्प्ट काम कर गया है। अभी, अभी हम यहाँ पे कोई भी वेरिएशन, यहाँ पे तीन वेरिएशन आ गए हैं, इन तीनों वेरिएशन में जो वेरिएशन अच्छा लगेगा उसको हम यहाँ पे पिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो नंबर का वेरिएशन यहाँ पे पिक करेंगे। यहाँ पे बिफोर आफ्टर देख सकते हैं, ये बिफोर और यह हमारा आफ्टर, ठीक है। तो इस तरह से ये बिफोर आफ्टर देख सकते हैं। और अभी हम इसको क्या करेंगे, ग्रुप में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे कंट्रोल जी प्रेस करेंगे तो ये ग्रुप में चला जाएगा और इस ग्रुप को हम इन्वर्ट मास्क देंगे। यहाँ पे हम अल्ट बटन दबाएंगे और यहाँ पे मास्क पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ब्लैक कलर का मास्क है तो हम यहाँ पे ब्रश में व्हाइट कलर लेंगे और इस तरह से पेंट करेंगे। आप इसका फ्लो कम करके भी यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं इस ब्रश को। आपको जितना इंटेंसिटी यहाँ पे रखना है उस इंटेंसिटी के हिसाब से यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपके पास ओपेसिटी और फ्लो का भी कंट्रोल आपके हाथ में, आप उसको भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपेसिटी, तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपके पास कुछ इमेजेस आते हैं और उसमें एक शाइनी या फिर ज़्यादा हाईलाइटेड पार्ट है स्किन के ऊपर, चेहरे के ऊपर, तो आप Photoshop का ए आई वर्जन यूज़ करते हैं। तो इस तरह से प्रॉम्प्ट यूज़ करके वो जो पार्ट है वो आप रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ तक हमने जो भी काम किया वो सारा मैनुअल काम किया। अभी हम चलते हैं एक्शन की तरफ और ये जो एक्शन हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वो एक्शन हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डाउनलोडिंग के लिए दे दी है। तो उस एक्शन को सिंपल आपको एक्सट्रैक्ट करना है और उसको डबल क्लिक करना है, तो वो एक्शन ऑटोमेटिकली Photoshop में ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्शन पैनल को ओपन करते हैं। यहाँ से एक्शन पैनल जैसे ही इसे ओपन करेंगे तो ऑलरेडी मैंने एक्शन यहाँ पे अपलोड की है। यहाँ पे इस पैनल को मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ और यहाँ पे सिंपल इस तरह से मैं इस एक्शन को क्लिक कर देता हूँ। मैं जैसे इस एक्शन को क्लिक करूँगा जैसे हमने यहाँ पे एक्शन बटन को प्रेस किया तो ऑटोमेटिकली वो उसने प्रॉम्प्ट ले लिया और वहाँ पे आपको तीन वेरिएशन दे दिए है। फिर उसके बाद आपको एक मैसेज शो करेगा, select the variation with less skin shine, मतलब ऐसा वेरिएशन आप यहाँ पे चूज करो जिसमें आपको शाइन बहुत ही कम चाहिए। ऐसे हम स्टॉप करेंगे और एक एक वर्जन हम यहाँ पे चेक करेंगे कि कौन सा यहाँ पे सूट कर रहा है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट वाला ही यहाँ पे ले लेंगे। तो इस तरह से जो भी वेरिएशन आपको अच्छा लगता है उस वेरिएशन को आप यहाँ पे पिक करते हैं और यहाँ पे आपका जो भी शाइनिंग फेस था या फिर जो hotspot वाला एरिया है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आप यूज कर सकते हैं या फिर यहाँ पे इस इमेज को फ्लैटन करके आप इस उसको आगे एडिटिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको और या इसमें अच्छा सा एडिटिंग करना है, मतलब और अच्छा इसमें डिटेल में काम करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर जो माथे के ऊपर जो बिंदिया है वो यहाँ पे थोड़ा सा ख़राब हो गई। तो इसके लिए मैंने जो आपको स्टेप बताई थी कि जब आपका वेरिएशन कंप्लीट हो जाएगा तो आपको सिंपल कंट्रोल जी करना है, जिससे यहाँ पे इसका ग्रुप बन जाएगा और इस ग्रुप को आपको इन्वर्ट मास्क कर देना है। यहाँ पे मास्क पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं कि आपका इमेज आपको शो करने लगेगा और जहाँ पर भी hotspot है, जो शाइनी एरिया, उसको आपको खाली ब्रश की मदद से यहाँ पे रिमूव करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लैक मास्क है, यहाँ पे हम व्हाइट कलर का ब्रश लेंगे और इस तरह से यहाँ पे इस ब्रश को चलाएंगे। तो यहाँ पे हम एक्शन की मदद से जो हमारा दो तीन स्टेप है वो यहाँ पे बच जाता है। लेकिन अगर आपको और थोड़ा सा वेरिएशन में कोई प्रॉब्लम आता है, मतलब वो क्या करता है कि जो हाईलाइटेड पार्ट है जो वो एक्स्ट्रा ऐड करता है, जिससे आप यहाँ पे ब्लैक मास्क की मदद से, इन्वर्ट मास्क की मदद से यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं ये अभी हमारा फाइनल एडिट हो गया है। सेम उसी तरह से दूसरी इमेज है, तो अभी यहाँ पे हम इस इमेज के ऊपर इस एक्शन को रन करेंगे। यहाँ पे hotspot रिमूवर एक्शन, इसको हम यहाँ पे रन करते हैं। यहाँ पे सेम उसी तरह से प्रोसेस होगा जो मैंने आपको मैनुअली बताई। यहाँ पे आपको थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। सेम उसी तरह से एक मैसेज आएगा, select the variation with less skin shine, और इतना होने के बाद जो भी वेरिएशन आपको चाहिए आप यहाँ से इस तरह से वेरिएशन को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो नंबर का वेरिएशन अच्छा लग रहा है। फिर उसके बाद इस वेरिएशन को हम सेलेक्ट करते हुए यहाँ पे इसको ग्रुप में कन्वर्ट कर देंगे और इस ग्रुप को हम <clears throat> ब्लैक मास्क में कन्वर्ट कर देंगे। फिर उसके बाद ब्रश लेंगे और इस तरह से जो शाइनी स्पॉट है उसको हम यहाँ से रिमूव कर लेंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप एआई की मदद से किसी भी स्किन के ऊपर जो शाइनी hotspot आया है वो इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे जो मैंने एक्शन यूज़ किए है उस एक्शन को आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको एक्शन नहीं चाहिए तो आप मैनुअल तरीके से भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जिस तरह से मैंने आपको तरीका बताया उस तरीके से भी आप करेंगे तो भी आप विदाउट एक्शन इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला है तो इस वीडियो को जरूर लाइक, शेयर और Subscribe करना। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।